आज मैं आपको बताऊंगा दियर और शीप इनका प्लूरल नहीं बनता अर्थाथ इसमें एस और दियर में एस शीप में एस नहीं लग सकता फिर भी हम इसको प्लूरल बना सकते हैं कैसे बनाएंगे देखें जा शीप इस ग्रेजिंग एक भीड चर रही है अब हमें प्लूरल बनाना है ऐसे लगाने हैं कुल बादिनि तब निप्लूरल हो जाएगा दद्यर वाद राणिग हेरन डौर रहा था एक हेरन डौर रहा था द द्यर वर रनिग बहुत शारे हेरन डौर रहे थे लगा दिया को प्लूरेंज इसका रहे बढ़ रहे थे इसका चैने हम एस लगाते हैं कहीं और लगा देते हैं कहीं कहीं नहीं लगाते हैं अपनी मर्जी कर देते हैं, चैक में भी ऐसे लिख देते हैं, देखिए क्या सही है, क्या गलत, कहां S लगाएंगे, कब S लगेगा, कब S नहीं लगेगा, 100, 1000 और dozen में, S कब लगता है, और कब नहीं लगता है, देखें, अगर 100, 1000 या dozen से पहले कोई संख्या होती है, तो इसमें S कभी नहीं लगाते हैं, उदारण के तौर पर, I bought three dozen bananas, मैंने तीन दरजन केले खड़ी दे, three dozen, dozens कभी नहीं होगा, क्योंकि इसमें पहले three लगा हुआ, अब देखें, my father gave me five hundred rupees, five hundred rupees, five लग गया hundred से पहले, तो hundreds कभी नहीं हो सकता, hundred rupees होगा, my father gave me, gave five hundred rupees, मेरे पिचाजी ने मुझे पांच लग बजी है, I bought three dozen bananas, तीन दरजन केले मैंने खड़ी दे, अब देखें, कब ऐस लगेगा, यदि hundred thousand और dozen के पहले कोई संक्ष्या ना हो, तो, कोई संक्ष्या ना हो, जैसे इसमें three है, इसमें five है, कोई संक्ष्या ना हो इसमें पहले, तो, ऐस लगाते हैं, तथा उसके बाद off लगाते हैं, देखें, उद्धारण, thousands of rupees, अब देखें, thousands लग जया, इसमें ऐस लग जया, उसके बाद off जरूर आएगा, thousands of rupees were spent, 1000 रुपे खर्च हो गये, thousands of rupees were spent, 1000 रुपे खर्च हो गये, जान रहे, उसके बाद off जरूर लगेगा, hundreds, hundreds of persons gathered there, hundreds of persons gathered there, अब देखें, hundreds, शेक्रो आदिन वहाँ इकथ्था था, इकथ्था हुआ, hundreds of persons gathered there, शेक्रो लोग वहाँ इकथ्थे हुए, कैसे लगिये मेरी वीडिवी लाइक चले, शेयर कर दिल्थे इस पुराइके कर दिल्स, बच्र unlimited can,